हेलो फ्रेंड्स, तो ये सीरीज़ चल रही है गाइस, आपको पता भी होगा आपकी structure of atom की, जिसका कि ये जो है बच्चों पार्ट तो शायद मुझे याद नहीं है जो भी होगा, लेकिन आपको हम आज पढ़ाएंगे एनर्जीज ऑफ ऑर्बिटल को। तो गाइस जो लेक्चर थे उसमें मैंने आपको एक बात बताई थी, आपको जैसा याद होगा कि मैंने कहा था कि ये क्वांटम नंबर वगैरह लेने के बाद आपको मैं जो है सीधा पढ़ाऊँगा क्या, जो एक हाइड्रोजन जो स्पेक्ट्रम था उसमें कैसे क्या होता था एनर्जी वगैरह, वो वाला जो हमारा एक रह गया था एविडेंस वाला एक टॉपिक, उसको कंप्लीट कराने की मैंने बोला था। तो चलिए उसको मैं कंप्लीट कराता हूँ आपको पहले, और फिर हम एनर्जीज ऑफ ऑर्बिटल देख लेंगे। हाँ तो गाइस आपका ये जो लेक्चर रह गया था या जो आपका एक टॉपिक रह गया था explanation of line spectrum of hydrogen वाला, तो उसको मैं आज कंप्लीट कराऊंगा। और इसमें मैंने आपसे बोला था कि क्वांटम नंबर या प्रिंसिपल नंबर वगैरह का यूज़ होगा, इसलिए मैंने इसको थोड़ा छोड़ दिया था। तो आज इसको मैं कंप्लीट कराऊंगा और साथ साथ ही मैं इसमें आपका जो अफबाउ का प्रिंसिपल है, हुंड रूल है, सब कुछ लूँगा, तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसी लेक्चर में आपका ये structure of atom complete कर दूंगा मैं। देखिए तो line spectrum observed in a case of hydrogen atom as mention in a section two point three point आपका थ्री। तो जो हमारा सेक्शन था टू पॉइंट थ्री पॉइंट थ्री, उसमें मैंने आपको बताया था क्या लाइन स्पेक्ट्रम के बारे में हाइड्रोजन के can be explain quantitatively using Bohr model को हम करके ये उसको समझ सकते थे। अभी आपने जो है बोहर मॉडल के लिमिटेशन भी देख लिए हैं, आपने जो उसके फेलियर भी देख लिया, सब कुछ देख लिया, आप तो समझ आ गया होगा बोहर मॉडल में कैसे क्या हाइड्रोजन को बताया गया था। तो उसके आधार पे जो है हम उसको क्वांटिटेटिवली जो है समझ सकते हैं। और अकॉर्डिंग टू एजम्पशन जो कि उसका सेकंड था, और जो radiation energy is observed if the electron move from orbit जो है कि of a smaller principal quantum number to the orbit of a higher principal quantum number. तो देखिए यहाँ पे ये क्या चीज़ बोल रहा है, ये बोल रहा है कि जो रेडिएशन है या जिसे हम एनर्जी बोल रहे हैं वो ऑब्जर्व होती है, कब होती है, जब हम क्या करते हैं इलेक्ट्रॉन को मूव कराते हैं, कहाँ से आपका मूव फ्रॉम the orbit, जिसकी कि क्या है आपकी स्मॉलर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, मतलब कि एन की वैल्यू है ना, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर का आपको पता होगा। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है एन की वैल्यू। तो यहाँ पे जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर मतलब कि एन की वैल्यू है, जब आपकी क्या होगी स्मॉलर होगी तो हम कहाँ जाएंगे higher principal quantum number value जो कि होगी आपकी क्या हाइगर होगी, जो एन की वैल्यू होगी वो हाइगर होगी। तो क्या होगा वहाँ से आपका वेयर is जो है रेडिएशन जो कि एनर्जी इमिटेड होगी if electron move from higher orbital to the lower orbit. अब जब आपने एन को जो है स्मॉलर से अब हाई पहुंचा दिया, तो अब हाई से अब लोअर आ रहे हो, तो उसमें से क्या होगी इमिट होगी कुछ ना कुछ रेडिएशन एनर्जी।
तो जो उनके बीच का जो एनर्जी गैप होगा between the two orbit is given by the equation two point sixty से सिक्सटीन से वो दिया जाता है। कैसे कि जब आप किसी भी जो है स्मॉलर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से जब हाइगर पे पहुंचने के बाद उस हाइगर से लोअर पे आते हो तो एनर्जी जो एमिट होती है उसको हम लिखते हैं कैसे करके, डेल्टा ई इक्वल टू आपका ई एनर्जी जो कि आपकी फाइनल माइनस एनर्जी जो कि इनिशियल थी। और इस कंबाइनिंग जो है इक्वेशन 2.13 और 2.16 को जो है हम क्या बना देंगे इसको कंबाइन करके आपका, आपको ये पता भी होगा कि आपकी जो 2.13 थी वो क्या थी, उसमें हमने देखा था। तो उसको जब ये कंबाइन करेंगे तो आपका ये डेल्टा ई जो निकलेगा आपका माइनस का क्या निकलेगा, आर जो कि जो आपका क्या है रेडबर्ग कांस्टेंट है, अपॉन में आपका क्या हो जाएगा यहाँ से एन एफ का स्क्वायर, यहाँ से ये माइनस ये माइनस दोनों प्लस बन जाएंगे, हम आर को जो है कॉमन ले लेंगे, यहाँ से आपका ये क्या बना लेगा आर एच और अपॉन में क्या एन का स्क्वायर जो कि इनिशियल वाला है, तो where is N and N I जो stand for initial orbit and final orbit को कर रहे हैं। तो ये सारी वैल्यू पुटअप वगैरह करोगे और आपको एक चीज़ मिल जाएगी यहाँ से कि एन आई का स्क्वायर और ये आपका नेगेटिव एन आई जो आपका है एन एफ का स्क्वायर। तो यहाँ से जो रिलेशन मिल रही है गाइस, तो वो जो रिलेशन आपको ये बताएगी कि एनर्जी जो है कितनी इमिट होगी जब आप किसी भी फाइनल स्टेट से जब इनिशियल पे आओगे, है ना। मतलब इसका ये है कि जब आपकी जो ऑर्बिट होगी उस ऑर्बिट फाइनल से इनिशियल पे आने पे, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो तो ये जो रिलेशन बनी है वो हमको ये बता रही है कि देखो जब किसी भी ऑर्बिट में से अब जब उस फाइनल पे पहुंचने के बाद ये तो है नहीं कि आप उस फाइनल में ही रहोगे, तो आप इनिशियल पे आओगे। मतलब आपका ये मेरा कहने मतलब है कि इलेक्ट्रॉन जब इलेक्ट्रॉन फाइनल से इनिशियल पे आएगा तो वो क्या एनर्जी रिलीज करेगा, एमिट करेगा, वो हमको ये रिलेशन आपकी बता दी है two point eighteen into ten power minus eighteen joules. और इस तरह से आप एन वगैरह की वैल्यू वगैरह पुटअप कर देना, आपको आंसर मिल जाएगा। यहाँ से देखिए इन्होंने और रिलेशन बनाई है कि जो फ्रिक्वेंसी होती है वी से इसको डिनोट करते हैं, तो associated with the absorption and emission of photon can be evaluated by using equation से हम कर भी सकते हैं। मतलब ये है कि यदि फ्रिक्वेंसी आपको निकालनी हो तो आप जो है इसको आराम से क्या करो, आपने ये तो रिलेशन पढ़ी है ई इक्वल टू क्या होता है एस भी होता है, तो उसी को यूज़ करके हम क्या लिख सकते हैं V equal to E delta E by H. अब यहाँ से डेल्टा ई की वैल्यू अपने ऊपर निकाली, उसको जरा इधर पुटअप करोगे तो आपको ये रिलेशन मिलेगी। और यहाँ से आप प्लेइंग कॉन्स्टेंट की वैल्यू रख के इसको कटअप कर दोगे, मतलब कि इसको काट पीट दोगे, फिर आपको ये वाली रिलेशन मिलेगी three point nine two nine two ten power fifteen. इससे आप ये पता कर पाओगे कि वहाँ पे फ्रिक्वेंसी क्या होगी। ये सारी रिलेशन है, उनको मैं जो भी अंडरलाइन कर रहा हूँ इस तरह से उसको आप याद करके रखिए। ये सारी क्वेश्चंस जो हैं आपकी आगे काम पड़ेगी जब आपको फ्रिक्वेंसी वगैरह जो अगले के चैप्टर आगे आगे आएंगे उनमें आपको फ्रिक्वेंसी निकालने को बोलेंगे या किसी भी तरह से आपको फ्रिक्वेंसी की ज़रूरत होगी तो आप इसको यूज़ करके आराम से उसकी फ्रिक्वेंसी निकाल सकते हो। और आप जो जो पहला मैंने बताया उससे एनर्जी भी निकाल सकते हो।
And in the term of जो है वेव नंबर यदि आपको बताना हो, ये जो सारी चीज़ें फ्रिक्वेंसी वेव नंबर ये मैंने पहले बता चुका हूँ, इसलिए बार बार आपको नहीं बताऊँगा ये क्या होती हैं। तो यहाँ से वेव नंबर भी आप निकाल सकते हो वी वाई सी करके। तो फ्रिक्वेंसी वाई आपका क्या है, ये सी बताएगा, स्पीड ऑफ लाइट आप जानते हो यहाँ से कि इससे हम वी की वैल्यू पुटअप कर देंगे, यहाँ से सी आपको पता भी है क्या होता है, इसको कटअप करेंगे तो one point zero nine six seven seven into the power आपका सेवन, यहाँ से इसकी वैल्यू को जो आप पुटअप वगैरह करोगे एन वगैरह की, तो आपको यहाँ से वेव नंबर मिल जाएगा। तो इसको भी मैं जो है आपको इस तरह से कर दे रहा हूँ, आप समझ लीजिएगा इसको भी आप। तो ये जो है आपकी एक, एक और रिलेशन बनेगी यहाँ से, जिससे कि आप क्या निकाल पाओगे, किसी का भी वेव नंबर निकाल पाओगे जब वो फाइनल से इनिशियल पे आएगा इलेक्ट्रॉन। छोटे मोटे केस थे बच्चों, और यहाँ पे नीचे भी उन्होंने वो ही सब लिखा है, तो कैसे क्या होगा, और इसको जो है अभी के लिए मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ आपको, कुछ ज़्यादा नहीं है, आप इसको खुद से पढ़ सकते हो। तो हम चलते हैं सीधा किस पे, एनर्जी ऑफ जो है क्या, यहाँ पे हम पढ़ेंगे आपका एनर्जी, जो भी मैंने छोड़ दिया था वो वाला टॉपिक, तो एनर्जी वाला हम करेंगे कंप्लीट कि किसी भी जो इलेक्ट्रॉन वगैरह होता है उसमें एनर्जी किस तरह से होती है और क्या एनर्जी उसकी कैसे कैसे बढ़ती है, क्या कम होती है, सारी बातें जानेंगे इसमें। तो बिल्कुल आप लेक्चर को देखते रहिए। तो यहाँ पे ये आपका आ गया है, तो थोड़ा पीछे रह गया, उसको ज़रा निकालता हूँ मैं। तो एनर्जी वाला हम टॉपिक आज बिल्कुल कंप्लीट कर भी देंगे और अफबाउ का प्रिंसिपल और हुंड्स रूल दोनों तीनों चीज़ें, सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। तो एनर्जीज ऑफ orbitals क्या चीज़ है, बिल्कुल आपके सबसे पहला क्वेश्चन यही आना चाहिए दिमाग में कि हम orbitals में जो एनर्जीज बोल रहे हैं वो किसको बोल रहे हैं, क्या उसके इलेक्ट्रॉन की एनर्जी की बात कर रहे हैं, क्या उसके प्रोटॉन की एनर्जी की बात कर रहे हैं, हम बात कर किसकी रहे हैं वो हमको जानना है। तो इन्होंने लिखा है कि भाई जो एनर्जी होती है of an electron in hydrogen atom, हम हाइड्रोजन एटम को ही ले रहे हैं, अब हाइड्रोजन एटम से आप किसी का भी कंपेरिजन कर लेना, लेकिन हम फिलहाल में जो हाइड्रोजन एटम को ही कंपेरिजन करते हैं, तो जो एनर्जी होती है किसकी, इलेक्ट्रॉन की इन एक हाइड्रोजन एटम में, वो डिटरमाइन होती है solely by the principal quantum number से, है ना, क्वांटम नंबर से होती वो जो मैंने अभी आपको समझा अभी था किस तरह से करा था हमने कि जो डेल्टा ई वगैरह का यूज़ करके हमने आराम से कैसे आपको बताया था कि किस तरह से रेट कांस्टेंट ये सब करके हम आसानी से उसकी निकाल पा रहे थे, है ना। तो thus the energy of orbitals in the hydrogen atom increases as, कैसे इंक्रीज होती है उसमें जो orbitals में दी एनर्जी होगी, तो फर्स्ट एस में जो है सबसे कम एनर्जी होगी, फिर जब आपका इलेक्ट्रॉन जो रहेगा वो यदि सेकंड वाले में आएगा तो वो जो है उससे ज़्यादा रहेगी, मतलब कि सेकंड एस वाले में, और जो आपका सेकंड एस और जो टू पी है उन दोनों में बराबर रहेगी। वहीं पर टू पी से ज़्यादा एनर्जी जो कौन रखेगा आपका थ्री एस रखेगा, और थ्री एस और थ्री पी और थ्री डी दोनों तीनों में आपकी बराबर रहेगी। वहीं पे थ्री डी और इन सबसे जो ज़्यादा होगी उसमें किस में होगी, फोर एस में होगी, और फोर एस और फोर पी में आपकी बराबर होगी, और फोर डी में बराबर होगी, और उससे और फोर एस में भी बराबर होगी, लेकिन इससे ज़्यादा जो आएंगे आपके उनमें ज़्यादा होगी।
तो अब यहाँ पे आपके दिमाग में एक और क्वेश्चन आया होगा कि कहीं-कहीं पे एनर्जी जो है किसी से ज़्यादा हो रही है और कहीं-कहीं पे किसी के बराबर हो रही है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो उसका कारण हमको भी देगा क्वांटम नंबर ही। जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर आपने पढ़ा है वो ये बोलता था कि यदि आपका क्वांटम नंबर जैसे कि आपका क्या हो सेम हो तो उसमें सेम नंबर ऑफ energy रहती है। जैसे मैं आपसे बोलता हूँ यहाँ पे टू है और यहाँ पे भी टू है, तो टू आपका और टू यहाँ पे भी है, तो क्वांटम नंबर तो उसका सेम है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर मतलब एन की वैल्यू, इसके कारण इसकी एनर्जी भी सेम होगी। वहीं पे आप देखोगे कि यहाँ पे जो थ्री है और यहाँ पे थ्री, यहाँ पे थ्री, सबके क्वांटम जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है सेम, इसके कारण भी इसमें भी आपकी सेम होगी। लेकिन जब आप ऑर्बिटल से जब बढ़ते जाते हो तो आपको ये भी पता होगा कि आपका जैसे कि फर्स्ट एस की मैं बात करता हूँ तो फर्स्ट एस से ज़्यादा किसकी थ्री एस वाला जो रहता था उसकी एनर्जी ज़्यादा होती थी। अब इसके कारण क्या होगी कि इन सबसे जो है थ्री एस ज़्यादा हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि टू पी और ये, ये सेल के कारण इससे बड़ा है और आपका एस के जो है बड़ा होने के कारण जो थ्री एस का बड़ा है साइज, इसके कारण इसकी एनर्जी ज़्यादा है। ये सारी बातें हैं। और ये फिगर आपको जो सिक्सटीन है टू पॉइंट सिक्सटीन उसमें भी आपको बताया गया आसानी से। तो पहले हम टू पॉइंट जो आपका सिक्सटीन फिगर है उसको ही देख लेते हैं क्या चीज़ है। देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है। जब आप बिल्कुल एकदम क्या रहते हो फर्स्ट एस में रहते हो तो इलेक्ट्रॉन जो यदि फर्स्ट एस में होगा तो उसमें क्या होगा, सबसे कम एनर्जी होगी। जैसे जैसे आप जो है इलेक्ट्रॉन को यहाँ टू एस में पहुँचाओगे तो और आपका यदि थ्री टू पी में पहुँचाओगे तो आपकी एनर्जी थोड़ी इससे तो ज़्यादा होगी, लेकिन क्या होगी वो यहाँ पे जो है टू एस और टू पी के बराबर होगी, लेकिन वो थ्री वन एस से ज़्यादा होगी। फिर यदि आप जो है आपका इलेक्ट्रॉन को कहाँ पहुँचा दोगे, इस वाले में पहुँचा दोगे, मतलब कि आपका कौन सा ये थर्ड जो है आपका सेल है और उसमें जो सब सेल है आपका, जैसे कि आपका थ्री एस या थ्री पी और थ्री डी दिख रहा, उसमें जो है एनर्जी बराबर रहेगी, लेकिन वो ज़्यादा रहेगी टू एस से। इसी तरह से ये सारे हमने क्या करे हैं, ग्राफ बनाए हैं और उसको मैं पढ़ के बता देता हूँ। तो एनर्जी लेवल जो डायग्राम है for a few electronic cell के लिए, जो कि आपका क्या लिखा है इन्होंने कि एक हाइड्रोजन एटम है और बी जो बता रहा है आपको कि मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम के लिए। तो पहला तो हमने हाइड्रोजन के लिए पढ़ लिया और दूसरा मल्टी इलेक्ट्रॉन के लिए वो बताऊंगा मैं। तो यहाँ पे नोट करो कि जो ऑर्बिटल्स हैं for the same value of principal quantum number, मतलब क्या है, नोट करने वाली बात यह है कि जो ऑर्बिटल्स हैं फॉर अ सेम जो है वैल्यू कर रही हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की, have a same energy even for a different azimuthal quantum number. मतलब इसका ये है कि यदि एल की वैल्यू डिफरेंट भी हो, मतलब वो जीरो वन आपने पढ़ा था और जीरो क्या रिप्रेजेंट करता था एस को, वन किसको करता था पी को, यदि वो डिफरेंट भी है तो भी उससे कोई मतलब नहीं है। यदि आपका अजीमुथल जो यदि नंबर आपका डिफरेंट है और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर आपका क्या सेम है, तो यदि ऐसी बात है तो वहाँ पे एनर्जी लेवल भी आपका सेम ही रहेगा हाइड्रोजन एटम के लिए, है ना। और in a case of a multi electron atom के लिए जो orbitals with the same principal quantum number possess a different energy for a different azimuthal quantum number. लेकिन जो केस आपका हाइड्रोजन के संग था वो आपका अजीमुथल जो क्वांटम नंबर वाला जो केस आपका हाइड्रोजन के संग था, तो वो जो है किसी मल्टी जो रखते हैं इलेक्ट्रॉन उनके संग नहीं होता। मल्टी इलेक्ट्रॉन का क्या मतलब होता है कि जैसे मैं आपसे बोलता हूँ हीलियम, उसके पास दो इलेक्ट्रॉन है तो उसके संग ये केस जो है लाई नहीं करेगा। देखो उसमें होगा क्या, उसका फर्स्ट एस में तो आप देख ही रहे हो बिल्कुल मिनिमम energy है बिल्कुल, लेकिन उसका क्या होगा कि जो फर्स्ट एस के बाद जो टू एस रहेगा उसमें जो है उससे ज़्यादा energy रहेगी, मतलब कि फर्स्ट एस जो है आपकी ज़्यादा किसमें रहेगी, टू एस में, फिर टू एस से ज़्यादा टू पी में, टू पी से ज़्यादा थ्री पी, थ्री एस में, थ्री पी, थ्री एस से ज़्यादा थ्री पी में, थ्री एस से ज़्यादा आपकी फोर एस में, और यहाँ पे आप देखोगे फिर आपकी थ्री डी आ जाएगी। तो इस तरीके से क्या करती है, उसकी energy डिफरेंट डिफरेंट orbitals के लिए अलग अलग शो करती है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ दिख रही होगी कि यहाँ पे एन की वैल्यू सेम तो है, लेकिन जो है आपकी energy वगैरह सेम नहीं होगी, है ना। तो मल्टी इलेक्ट्रॉन वाले में आपका ये वाला रूल नहीं चलता जो मैंने आपको हाइड्रोजन के लिए बताया था, तो वो रूल यहाँ पे आपका फेल होता है। यहाँ पे वो नहीं चलता भाई, यदि एन की वैल्यू जैसे यहाँ पे थ्री थ्री थी तो वहाँ पे आपका ऐसा नहीं रहता कि भाई थ्री थ्री है तो आपकी सेम रहेगी, है ना, अलग अलग होती है और वो अलग अलग बढ़ती जाती है। अब देखो और आगे चलते हैं हम, तो and is depicted in a figure आपने देख भी लिया है। तो all though the shapes of जो है क्या two s and two p orbital are different है, an electron has the same energy when it is in the जो है two s orbital as when it is present in two p orbital. इसका ये मतलब है कि यदि आपका इलेक्ट्रॉन टू एस में है या फिर आपका टू पी में है, शेप यदि इसके डिफरेंट भी है तब भी क्या होगा, हाइड्रोजन के लिए बोल रहा हूँ मैं ये, वो क्या होगा आपका सेम energy को ही क्या करेगा, डिपिक्टेड करेगा। मतलब इसका यह है कि टू एस में हो या फिर टू पी में हो, उसके पास सेम energy ही रहने वाली है। और जो orbitals जो कि होते हैं having a same energy are called de degenerate इनको बोला जाता है ना, डी जनरेट आपको बोला जाता है। तो इसको हम डी जनरेट इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनके पास क्या होती है, जो orbitals having a same energy जो वैल्यू होती है उनको डी डी जनरेट कहते हैं। अब यहाँ पे जो आपका टू एस वाला और टू पी वाला केस, वहीं पे आपके थ्री एस, ये जो थ्री पी और थ्री डी वाले जो केस है, यहाँ पे इनको क्या बोलेंगे हम, डी जनरेट करके कहेंगे। ये आपकी डी जनरेट orbitals हैं, इनमें क्या हो रहा है आपका, सभी में क्या हो रहा है आपका एनर्जी लेवल सेम हो रहा है इसके कारण। अब यहाँ पे देखिए कि the first s orbital in a hydrogen atom has a said earlier correspond to the most stable condition and is called a ground state. मतलब ये है कि जो फर्स्ट स्टेट में आप देख पा रहे थे उसमें क्या हो रहा था कि जो इलेक्ट्रॉन था आपका बिल्कुल ही ग्राउंड स्टेट में था, मतलब कि उसको कोई भी जो है ज़रूरत नहीं थी इधर से उधर होने की। लेकिन जब आप उसको energy दे के या फिर उसको हाइगर से या पहुँचाओगे कुछ भी करोगे तो उसको ज़रूरत होगी किसकी, energy की, उसको जो है ग्राउंड स्टेट से हटने की। तो वो यहाँ पे बोल रहा है कि जो फर्स्ट एस वाला उसको हम ग्राउंड स्टेट कहेंगे उसकी, and an electron residing in this orbital is most strongly held by nucleus से वो होता है। और an electron in a two s और टू पी और हाइगर ऑर्बिटल इन जो कि हाइड्रोजन एटम है is in excited state. यदि ये आप उसके ग्राउंड स्टेट से हटा के, मतलब कि फर्स्ट एस ऑर्बिटल से हटा के आप जो है उसको टू एस या टू पी पे लाओगे तो उसकी उसको हाइगर ऑर्बिटल में लाओगे तो उसको क्या कहेंगे, उसकी एक्साइटेड स्टेट कहेंगे। यहाँ तक बच्चों पूरा पूरा आपको समझ आया होगा जो भी मैंने अभी आपको बताया था, स्पेक्ट्रम जो था आपका हाइड्रोजन एटम का और जो भी एनर्जी लेवल था वो, और energy वगैरह बिल्कुल समझ आ गया होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा होगा। यदि आया भी है तो फिर मुझे बता दीजिए, आपको मैं फिर से बता दूंगा, है ना।
तो चलिए अब आगे देखते हैं हम और क्या क्या हमको पढ़ना है यहाँ पे। तो इतना पढ़ लिया हमने, अब थोड़े आगे के टॉपिक को भी करते हैं क्लियर। यहाँ पे क्या लिखा है कि जो energy है ऑफ एन इलेक्ट्रॉन, जो energy है किसी भी इलेक्ट्रॉन की एक मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम, अब मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम जैसे मैंने एग्जांपल आपको दिया था हीलियम का, हीलियम में क्या होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, लिथियम में थ्री। तो इस तरह से यदि मल्टी इलेक्ट्रॉन है उसमें तो क्या होगा वहाँ पे कि अनलाइक that, मतलब कि जैसे हाइड्रोजन के केस में चल रहा था उसके जैसे नहीं। अनलाइक का मीन मैंने आपको एक और बार बताया था कि अनलाइक ये बोलता है कि उसके जैसे नहीं, जिस तरह से हाइड्रोजन के संग हो रहा था ये केस, तो हाइड्रोजन के जैसे यहाँ पे नहीं चलता भाई। यहाँ पे क्या होता है कि हाइड्रोजन में जैसे कि आपका क्या हो रहा था कि हम क्या कर रहे थे, फर्स्ट एस जो वाला हो रहा था या फिर उसमें एक इलेक्ट्रॉन था उसको इधर उधर कर रहे थे, तो उसमें क्या हो रहा था कि फर्स्ट एस जो टू एस वाला था और टू पी वाला था सेम वो चल रही थी energy. लेकिन यदि आपके पास कोई मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम है तो उसमें ये केस नहीं चलेगा। क्या होगा यहाँ पे कि मल्टी इलेक्ट्रॉन वाले में जो है इस तरह से वो डिपेंड नहीं करेगा, नॉट ओनली उन जो क्या उसके प्रिंसिपल क्वांटम नंबर पे जो सेल्स हैं उसके जो हम सेल करके बोलते हैं एन की वैल्यू पे, बट आल्सो ऑन इट जो है अजीमुथल क्वांटम नंबर सब सेल पे भी डिपेंड नहीं करेगा। ना कि वो आपके एन पे डिपेंड करेगा, ना वो आपके सेल सब सेल पे डिपेंड करेगा। इसका क्या मैं मतलब है, इसका ये मतलब है कि ना तो वो इसकी जो जो थ्री थ्री आ रहा उस पर कर रहा, मतलब क्या है कि यदि आपका थ्री थ्री आ रहा है तो उसका ये मतलब नहीं है मल्टी मॉलिकुलर वालों में कि वहाँ पे उसकी energy सेम होगी, या फिर उसमें यदि पी पी भी आ गया तो उसका ये मतलब नहीं है कि वहाँ पे भी आपकी उसकी सेम वैल्यू होगी। इसलिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि वो उसकी जो उस वैल्यू पे डिपेंड नहीं करने वाला। अब आगे देखिए तो that is for a given principal quantum number S P D F all have different energies. यहाँ पे लिखा है कि यहाँ पे जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है एस पी डी एफ उनके क्या है कि आपके डिफरेंट एनर्जीज है विथ इन अ गिवन जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में। तो जो एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल इंक्रीज होगा इन ऑर्डर ऑफ जो है किसके, पहले एस में जो है सबसे कम energy होगी, जैसे ही वो पी में पहुंचेगा उसके बाद क्या हो जाएगी, उसकी ज़्यादा energy हो जाएगी, मतलब कि एक्साइटेड स्टेट में पहुंचेगा। जैसे ही वो डी में पहुंचेगा उसके पास और ज़्यादा energy हो जाएगी, और एफ पे पहुंचेगा तो और ज़्यादा energy हो जाएगी। बिल्कुल सिंपल सिंपल सी बात है, सब समझ आ रही होगी मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। और यहाँ पे साइड में आपको सारा एनिमेशन भी शो करते जा रहा हूँ, आपको समझ आ रहा होगा क्या वो यहाँ पे हो रहा है। तो for a high energy level these differences are sufficiently जो है प्रोनाउंस एंड स्टेज जो कि क्या होती है स्टेगरिंग ऑफ जो है ऑर्बिटल energy में रिजल्ट। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो डिफरेंसेस आ रहा है ये क्या है कि सफिशिएंटली है प्रोनाउंस करने के लिए, फिर स्टेगरिंग करने के लिए ऑर्बिटल energy को जो रिजल्ट आएंगे। कैसे कि यदि आपकी फोर एस और यदि थ्री डी में आपको कंपेयर करना होगा तो ऑब्वियसली बात है कि फोर एस में आपकी क्या होगी, कम energy होगी और थ्री डी में ज़्यादा होगी। अब यही जो सारी चीज़ें मिलकर अब आप के प्रिंसिपल को बनाएंगे और वो मैं आपको जब बताऊंगा तो ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई है सब समझ आ जाएगी। ऐसे ही मैं बोलता हूँ आपसे कि सिक्स एस और फाइव डी है तो आप इसके इस पर मत जाइएगा कि एन की वैल्यू क्या है। आप जैसे आप एन की वैल्यू तो क्या है एस वाले में सिक्स आप बोलोगे यार इसमें तो ज़्यादा, इसमें आपका ज़्यादा वो होगा, और वहीं पर आप बोलोगे यार फाइव डी में तो आपकी एन की वैल्यू कम है तो इसमें जो है ज़्यादा वो होगा। तो ऐसा कोई आपको लेके नहीं चलना है। यहाँ पे हो क्या रहा है कि जो सिक्स वाली है उसमें क्या होगी कि कम आपका वो होगा, सिक्स एस वाले में कम जो energy रहेगी इलेक्ट्रॉन की और फाइव डी वाले में ज़्यादा रहेगी। वहीं पे फोर एफ वाले में आपका क्या रहेगा, कम रहेगा, वहीं पे सिक्स पी वाले में ज़्यादा रहेगा। ये सारी चीज़ें आपकी देखो घूम फिर के वो ये बोलना चाह रहे हैं हमसे एन सी ई आर टी वाले कि भाई उसकी जो है वो ना तो एफ पे डिपेंड कर रहा ना वो पी पे डिपेंड कर रहा है। ये कुछ एक्सपेरिमेंटल बातें थी, ये जो हमने क्या है एक्सपेरिमेंट से खोज ये निकाली तो हमको ऐसा पता चला कि मल्टी मॉलिक्यूलर वालों में ना तो वो एन पे डिपेंड कर रहा है, ना वो एस पे, ना तो वो किसी भी डी वी पे। वो तो क्या है कुछ एक्सपेरिमेंट से ऐसा पता चल रहा है कि भाई वो जो है आपका फोर एस से लेके आपका यदि हम थ्री डी में जाएंगे तो थ्री डी में हाइगर बोलेगा, सिक्स एस से आप फाइव डी की बात करोगे तो फाइव डी में ज़्यादा इलेक्ट्रॉन की energy होगी और फोर एफ से आप डी सिक्स पी पे जाओगे तो सिक्स पी पे ज़्यादा energy होगी। ये सारी बातें मैंने आपको डिटेल में बता दी हैं। आपको कोई भी कन्फ्यूज़न होगा तो फिर से मैं बोल रहा हूँ, आप जो है सीधा जाइए कमेंट बॉक्स में लिखिए कि अगर आपको कन्फ्यूज़न है। देखो अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि the main reason for having different energy, अब जो मेन जो मुद्दा है हमारे फिर कारण बोलें जिसको कि having a different energy of the subshell is a mutual repulsion जो कि among the electron and multi electron atom. अब आपके दिल में या मन में एक ख्याल आया होगा, <laughs> दिल में तो नहीं, जैसे कि आपको आया होगा दिमाग में एक ख्याल कि भाई जो भी energy हो रही हैं वो आपकी डिफरेंट क्यों हो रही हैं। जैसे कि आपको मैंने बोला भाई सिक्स एस में जो है लोअर होगी या फिर फाइव डी में ज़्यादा होगी या फोर एफ में जो है लोअर होगी फिर सिक्स पी में ज़्यादा होगी, तो ऐसा क्यों हो रहा है, है ना। और उसका कारण उन्होंने लिखा है कि उसके पास क्या होगा, एक म्यूचुअल एक रिपल्सन होगा किस किस के बीच में, उसके जो इलेक्ट्रॉन रहेंगे किसी भी मल्टी जो है इलेक्ट्रॉन एटम वाले में, तो उसके म्यूचुअल रिपल्सन के कारण उसमें क्या हो जाएगा, एक क्या हो जाएगा उसमें ये डिफरेंसेस आ जाएंगी energy की। अब आप ये बचपन से पढ़ते आ रहे होंगे कि इलेक्ट्रॉन जो रहते हैं आपस में जो क्लोजली आते हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे को रिपेल करते हैं। माफ़ कीजिएगा यदि वो उनका जो है सांस यदि अलग अलग हो, जैसे आपका क्या हो पॉजिटिव पॉजिटिव हो तो वो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, और यदि उनका जो क्या हो पॉजिटिव या जो है आपका क्या हो नेगेटिव हो तो वो अट्रैक्ट करेंगे। तो इस तरह से जो अट्रैक्शन रिपल्सन का केस है वो क्या होता है कि इसमें चलता है, और आप जानते हो इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होते हैं तो नेगेटिव होने के कारण वो एक दूसरे को रिपल्स करते हैं और इसके कारण क्या होता है उसमें आपकी डिफरेंसेस energy आ जाती हैं। सारी बातें बच्चों पूरी सही सही बता रहा हूँ आपको मैं, कोई भी कन्फ्यूजन लेने का आपको बात नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे बोला है कि the only electrical interaction present in hydrogen atom is the attraction between the negatively charge electron and the positively charge nucleus. अब यहाँ पे बात आती है कि हाइड्रोजन के केस में हम देख रहे थे जिसमें कि एक इलेक्ट्रॉन था, तो उसमें ये सारी कंडीशन क्यों नहीं चल रही रिपल्सन वगैरह की। तो भैया मेरे उसमें ये कारण है क्योंकि उसके पास तो एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। अब एक इलेक्ट्रॉन जो है क्या होता है, वो <clears throat> नेगेटिव होने के कारण क्या करता है, वो पॉजिटिव न्यूक्लियस से अट्रैक्शन करता है, तो उसके पास ऐसा कोई म्यूचुअल रिपल्सन, रिपल्सन का तो कोई कारण नहीं बनता है। इसके कारण क्या होता है कि हाइड्रोजन वाले में ये सारी चीज़ें नहीं चलती, इसके कारण उसमें जो है एन की वैल्यू सेम होने के कारण उसमें सेम energy आती हैं। लेकिन आपके मल्टी इलेक्ट्रॉन वाले में ऐसा कोई जो है नहीं चलता। उसमें क्या होता है कि यदि एक सेल में दो दो इलेक्ट्रॉन भरे हैं तो वो क्या करेंगे, आपस में रिपल्सन करेंगे, जिसके कारण उसकी energy जो है डिफरेंट आएगी। सीधा से यहाँ पे आप समझ चुके होंगे। तो इन्होंने बोला इन मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम में beside the presence of the attraction between the electron and nucleus, यहाँ पे इन्होंने देखो आपको जो मैं बोल रहा था वो बिल्कुल इन्होंने बता भी दिया कि भाई इसमें क्या बोला उन्होंने कि एक इलेक्ट्रॉन की जो है न्यूक्लियस से अट्रैक्शन होने के अलावा भी क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन भी होता है। इन्होंने देखो यहाँ पे लिखा कि देयर आर रिपल्सन टर्म भी है वहाँ पे जो कि होती है every electron and other electron present in the atom. बिल्कुल सीधी सी बात है, इसको डाय में, डायग्राम से बताता हूँ मैं आपको, समझना इस बात को। देखो ये पूरी एक ऑर्बिट है, यहाँ पे ये न्यूक्लियस है। अब यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है ये वाला ये एक इलेक्ट्रॉन है, और यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये भी कोई इलेक्ट्रॉन है। अब ये मैं बात कर रहा हूँ किसकी, हीलियम की, है ना। अब जानते हो हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो क्या करेंगे, पहली तो क्या होगा इनके बीच में कोई एक अट्रैक्शन फोर्स तो लग रहा ही लग रहा होगा। ये बीच का क्या है कि न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस पे क्या कर रहा होगा जो इलेक्ट्रॉन वो है <clears throat> अट्रैक्शन फोर्स लगा रहा होगा। यहाँ पे ये वाला भी कोई अट्रैक्शन फोर्स लगा रहा होगा, लेकिन भैया मेरे यहाँ पे ये दोनों इलेक्ट्रॉन के बीच में जो है एक रिपल्सन फोर्स भी लग रहा होगा, जिसके कारण क्या होता है इनकी डिफरेंट डिफरेंट energy आती हैं। बिल्कुल इजी वे में आपको मैंने समझाया है कि भैया यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉनों के बीच में जो रिपल्सन हो रहा है उसके कारण तो क्या हो रही, डिफरेंट energy हो रही है। और यदि मैं बात करूँ, यदि मैं मान लो इस एक इलेक्ट्रॉन को हटा दूँ तो फिर क्या होगा, यहाँ पे मान लो मैं एक इलेक्ट्रॉन को जो है हटा देता हूँ। अब आप देखोगे कि सिर्फ और सिर्फ क्या बच जाता है, न्यूक्लियस बच जाता है और एक एटम इलेक्ट्रॉन बन जाता है, बच जाता है। उसके कारण से क्या होता है कि सिर्फ इसके बीच में यही अट्रैक्शन रिपल्सन यही सब कुछ ही है, है ना। उसका भाई बंधु तो सिर्फ न्यूक्लियस ही अकेला बचा है। इसके कारण क्या होता है वहाँ पे कोई भी जो है अलग से रिपल्सन का केस आता ही नहीं है। इसके कारण उसमें जो है सब स्टेट वगैरह में सेम energy रहती है, जब उसकी ऑर्बिट वगैरह सेम रहती है, उसका जो एन की वैल्यू वो सेम रहती है। सीधी बात है, सबको समझ आई होगी। चलो आगे बढ़ाता हूँ अब मैं इसको। क्या बोल रहा है यहाँ पे कि दस द स्टेबिलिटी है जो है आपकी किसकी, इलेक्ट्रॉन की ना, multi electron atom is because the total attraction interaction are more than the repulsive interaction. मतलब इसका ये है कि जो स्टेबिलिटी होती है उस इलेक्ट्रॉन की जिस जो कि मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम में रह रहा है, तो किसके कारण होती है, उसके attractive interaction are more than the repulsive interaction के कारण। मतलब ये है कि यदि वो न्यूक्लियस से ज़्यादा अट्रैक्ट करके रहेगा और तो उसका क्या होगा कि अच्छे से वो रह पाएगा। यदि वो उसका रिपल्सन केस यदि बढ़ गया, जो मैंने अभी आपको बताया था यहाँ पे दो लेके, यदि वो वाला केस बढ़ गया तो वहाँ पे वो अनस्टेबल हो जाएगा।
उसको स्टेबल रहने के लिए जो है उसको न्यूक्लियस से अट्रैक्शन मिलनी चाहिए। अब बात यहाँ पे ये आती है कि जब इसको आप हाइगर स्टेट पे पहुँचाते हो तो जो न्यूक्लियस से तो वो अट्रैक्शन रह नहीं पाता उसका, तो क्या होता है कि आपस में ही वो दोनों क्या करते हैं, मिलके भिड़ने लगते हैं, रिपल्सन करने लगते हैं, जिसके कारण उसकी एनर्जी बढ़ जाती है। सीधी सी बात है यार, समझा करो उस चीज़ को, है ना। यहाँ पे आगे बढ़ता हूँ मैं, क्या लिखा है कि इन जनरल एक सामान्य केस लें जो रिपल्स, रिपल्सिव जो इंट्रैक्शन है ऑफ द इलेक्ट्रॉन, एक जो रिपल्सिव मतलब कि दोनों का जो विपरीत जो बल लग रहा है, मतलब कि एक दूसरे को दूर कर रहे हैं, जो रिपल्सिव है इंट्रैक्शन है एक इलेक्ट्रॉन्स का इन आउटर सेल में with the electron in the inner shell are more important है। मतलब क्या है इसका कि भाई सॉरी गाइस, तो यहाँ पे देखो जो रिपल्सिव इंट्रैक्शन है किसका, इलेक्ट्रॉन का, किसमें आपका एक आउटर सेल में, मतलब कि जो आउटर सेल ये वाला बोल रहा हूँ मैं, जो बाहर का सेल है वो क्या है आपका आरम किधर गया, outer shell with the electron inner shell से मोर इंपॉर्टेंट है। सीधी सी बात है यार, वो तो इम्पोर्टेंट ही होगा। तो ऑन द अदर हैंड इसके विपरीत हम देखते हैं तो जो अट्रैक्टिव इंट्रैक्शन है of an electron increase with increase in a positive charge जो कि जेड ई है ऑन न्यूक्लियस, मतलब कि जब प्रोटॉन की संख्या बढ़ाते जाओगे या बढ़ मतलब बढ़ेगी वो तो, तो क्या होगा वहाँ पे एक पॉजिटिव जो अट्रैक्शन होगा वो भी बढ़ेगा वहाँ पे। तो बोल रहा है कि due to the presence of electron in the inner shell, जो कि प्रेजेंस होने के कारण जो इनर, इनर सेल में, जो कि आपका इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस होने के कारण जो इनर सेल में, the electron in the outer shell will not experience the full positive charge of the nucleus, जो कि जेड ई से इसको डिनोट किया जाता है। इसका क्या मतलब है वो भी ज़रा समझ लो कि भैया यहाँ पे बोला कि जो इलेक्ट्रॉन जो हमारे प्रेजेंस है कहाँ पे, इनर सेल में, वो क्या कर रहे हैं कि जो electron in outer shell will not experience the full positive charge of the nucleus Z E. अब भैया आउटर या इनर सेल में जो आपके इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं उसके कारण जो इलेक्ट्रॉन आपके जो हैं वहाँ पे, अब क्या हो रहा है कि वो न्यूक्लियस से जो है डायरेक्ट उनका अट्रैक्शन नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है कि भाई आपस में जब वो रिपल्सन कर रहे हैं तो वो उनका इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से कैसे हो पाएगा। इसके कारण वहाँ पे क्या हो रहा है कि एक अनस्टेबिलिटी आ रही है। आगे बढ़ते हैं जरा हम, तो जो इफेक्ट विल बी लोवर्ड, अब इस इफेक्ट को हम कैसे कम कर सकते हैं, due to the partial screening of जो है पॉजिटिव चार्ज। अब यहाँ पे बोला है कि जो इफेक्ट जो आ रहा है हमारा, जो लोअर इफेक्ट है जो हो रहा है वहाँ पे, जो इफेक्ट विल बी लोवर्ड, जो हमारा न्यूक्लियस का इफेक्ट है उस न्यू इसको पहले ड्रॉ करता हूँ फिर आपको समझ आएगा। देख लो एक बार अच्छे से देख लेना। यहाँ पे आपका पूरा एक क्या है आपका इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे आपका ये क्या, माफ़ करना ये पूरा एटम है, इलेक्ट्रॉन बोल रहा था मैं, तो ये पूरा क्या आपका ये बीच में न्यूक्लियस है, ये पूरी एक ऑर्बिट है, ऑर्बिट में ये आपका एक कोई इलेक्ट्रॉन है और एक कोई दूसरा भी इलेक्ट्रॉन है। अब मैं मल्टी मोलिकुलर, मल्टी इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूँ तो ये पूरा एक दो इलेक्ट्रॉन हो गए, ये बीच में न्यूक्लियस हो गया। अब देखना क्या हो कि जो आपका इफेक्ट है, मतलब कि जैसे आपकी एक और कोई जैसे ऑर्बिट है आपकी, मैं फुल नहीं बना रहा हूँ उसको, तो यहाँ पे भी एक क्या है आपका एक और इलेक्ट्रॉन है। तो अब एक बात बताओ मुझको कि इस वाले इलेक्ट्रॉन में, ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है, इसमें ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा या फिर इस वाले में ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा आपका न्यूक्लियस का? सीधी सी बात है, इस वाले में ज़्यादा अट्रैक्शन होगा आपका न्यूक्लियस से, इस वाले इलेक्ट्रॉन का इस न्यूक्लियस से। तो क्या होता है कि ए वाला क्या कर रहा है, अट्रैक्शन कर रहा है इनके बीच में, है ना। तो इसके अट्रैक्शन के कारण इस वाले इलेक्ट्रॉन को जो है ज़्यादा मुसीबत आ रही है अट्रैक्शन जो बीच में करने में। तो क्या हो रहा है कि स्क्रीनिंग टाइप की बन रही, मतलब कि एक रुकावट बन रही है इस वाले इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस अट्रैक्शन में। इसकी वजह से ये साला क्या कर रहा है, उसको रिपल्सन कर रहा है, दूर भगा रहा है। अब उसको जब दूर भगाएगा तो वो भाई कैसे उसको अट्रैक्ट कर पाएगा? तो उसके कारण क्या होता है कि स्क्रीनिंग बनती है। वो इन्होंने लिखा है कि screening of positive charge on the nucleus by the inner shell electron, और दिस इज नोन, जो कि आपकी जानी जाती है shielding of outer shell electron from the nucleus by the inner shell electron. मतलब कि इस वाले इलेक्ट्रॉन के कारण इस वाले इलेक्ट्रॉन का अट्रैक्शन नहीं हो पाना ही शील्डिंग कहलाती है या फिर स्क्रीनिंग कहलाती है। मतलब ये है कि ये वाले इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, इससे डायरेक्ट कांटेक्ट में है, और इस वाले इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, दूर भगा रहा है कि बोला भाई तू दूर जा, मैं ही मैं अकेला अट्रैक्शन करूंगा। तो इसके कारण क्या हो रहा है, वहाँ पे एक शील्डिंग हो रही है इस, किसकी, आउटर सेल की, जो आउटर सेल ये वाला इलेक्ट्रॉन है, आउटर सेल का इलेक्ट्रॉन है, from the nucleus by the inner shell के इलेक्ट्रॉन। अब इनर सेल वाला ये वाला, ये आउटर हो गया भाई, ये इनर हो गया। तो इनर वाला क्या कर रहा है, इसको दूर भगा रहा है, बोल रहा है तू निकल अभी, मैं ये अकेला करूंगा। तो इसके कारण क्या हो रहा है कि ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है इसको मैं बाई से नोट कर देता हूँ, ये जो मेरा बाई वाला इलेक्ट्रॉन है वो इससे सीधा सीधा क्या अट्रैक्शन नहीं कर पा रहा। इसके कारण वहाँ पे क्या हो रही है, सील्डिंग बन रही है, और उसी सील्डिंग को हम बोलते हैं कि आपकी स्क्रीनिंग। सीधी बात है, नो बकवास है, बिल्कुल आपको समझ आया होगा, नहीं आया होगा तो फिर से बोलो, फिर से समझाऊंगा। अब आगे देख लो तो and the net positive charge experience by the outer जो electron is known as effective nuclear charge. अब जितना जो बचा खुचा मिल रहा होगा जिस बेचारे आउटर को, जिस बाई वाले को, वो ही तो उसका टोटल चार्ज होगा। सीधी सी बात है यार, इन दोनों महासों की वजह से, ये वाले इलेक्ट्रॉन ये वाले इलेक्ट्रॉन की वजह से, अब इसके बचा खुचे जो अट्रैक्शन मिल रहा होगा इस वाले को, तो वो ही तो उसका क्या होगा, यहाँ पे थोड़ा गलत की दब गई, तो यहाँ वो ही तो क्या होगा, उसका effective nuclear charge होगा, जिसको हम जी जेड ई एफ करके और ई से एस करके डिनोट करते हैं। तो सीधी सी बात थी, बिल्कुल आपको मगज में आ गई होगी, और नहीं आ गई हो तो लट रट लो फिर इसको तुम। तो बिल्कुल सीधी सी बात है बच्चों, बिल्कुल आपको समझ आनी चाहिए। अब देखो आगे, डिस्पाइट जो है सील्डिंग, मतलब कि सील्डिंग के अलावा क्या होता है, देखो despite the shielding of the outer electron from the nucleus by the inner shell electron, the attractive force experienced by the outer shell electron increase with increase of nuclear charge. मतलब इसका क्या है कि ये जो शील्डिंग होने के कारण आउटर इलेक्ट्रॉन की किससे, न्यूक्लियस से by the inner shell electron के कारण जो है आपकी कि जो अट्रैक्टिव फोर्स एक्सपीरियंस होता है आपका क्या, बाय द आउटर सेल जो कि इलेक्ट्रॉन से इंक्रीज होता है with increase of nuclear charge. मतलब कि इंक्रीज करोगे न्यूक्लियर चार्ज को तभी तो जो आउटर सेल को इंक्रीज हो पाएगा ना, सीधी सी बात है। तो इन अदर वर्ड यदि हम दूसरे शब्दों में कहें कि जो energy है interaction between the nucleus and electron, मतलब कि न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में जो energy का इंटरेक्शन है that is a orbital energy कहलाती है। मतलब जो आपका शील्डिंग करके जो भी होके जो energy वगैरह इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस लगा रहा था इलेक्ट्रॉन पे या फिर इलेक्ट्रॉन जो लगा रहा था वो ही उसकी क्या है, ऑर्बिटल energy है। और ये जो है आपकी डिक्रीज होती है that is more negative with the increase of atomic number, जो कि जेड आप बढ़ाते जाओगे। अब क्या है इसका मीन कि जो ऑर्बिटल energy होगी डिक्रीज होगी कैसे, that is जो कि मोर नेगेटिव है with increase of atomic number, मतलब जेड की वैल्यू जैसे जैसे आप बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे क्या होगी, ऑर्बिटल जो energy वो कम होती जाएगी। आगे बढ़ लो जरा, एक और बार इसको जरा और पढ़ देता हूँ मैं, अभी कुछ बच्चों को समझ नहीं आया होगा। देखो इन्होंने बोला कि जो energy है किसकी, इंटरेक्शन की बिटवीन न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉन जो कि that is orbital energy है डिक्रीज होगी मोर नेगेटिव जो कि है आपका विथ इंक्रीज ऑफ एटॉमिक जो है नंबर, मतलब एटॉमिक नंबर को जैसे बढ़ाओगे उसकी तरह आपकी जो ऑर्बिटल energy होगी वो डिक्रीज होने लगेगी। सीधी बात है यार। आगे बढ़ लो जरा, तो both the attractive and repulsive, मतलब कि जो अट्रैक्शन वाला जो लग रहा है और रिपल्सिव वाला जो लग रहा है इंटरेक्शन, डिपेंड करेगा उसके जो है shell and shape of orbital पे। समझना इस बात को कि अट्रैक्टिव और रिपल्सिव मतलब कि जो अट्रैक्शन हो रहा दोनों बीच में उसके जो है इलेक्ट्रॉन वगैरह के और जो न्यूक्लियस के वो, और जो रिपल्सिव इंटरेक्शन है डिपेंड करेगा सिर्फ और सिर्फ किस पे, सेल पे, मतलब कि जो एन की वैल्यू पे, और शेप पे, मतलब कि जो आपको मैंने बताया था एस पी डी वगैरह उस पे, of orbital in which the electron is present, मतलब कि जिस इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन हमारा वो कहाँ प्रेजेंट है, आपका कौन से सेल में प्रेजेंट है, कौन सी ऑर्बिटल में प्रेजेंट है, किस शेप में प्रेजेंट है, उस पर डिपेंड करेगी उसकी energy. सीधी सी बात है, जिसको समझ आ गई है वीडियो को लाइक कर दो। यहाँ पे देखो अब आगे क्या बोल रहा है कि फॉर एग्जांपल हम देखें कि भैया इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट आपका क्या है, स्फेरिकल शेप है। अब स्फेरिकल शेप में होगा तो क्या होगा, जो आपकी एस ऑर्बिटल पे रहता है तो S orbital shields the outer electron from the nucleus more effective as compare to the electron present in P orbital. इसका सीधा सा मीन है भैया, और जब आपके मगज में तो आ गया होगा क्या है। देखो हम जानते हैं, क्या जानते हैं भाई, कि एस ऑर्बिटल का जो शेप होता है वो कैसा होता है, आपका स्फेरिकल होता है। अब उस स्फेरिकल शेप होने के कारण जो उसका आउटर इलेक्ट्रॉन रहेगा, अब एस ऑर्बिटल शील्ड का जो outer electron from the nucleus से मोर इफेक्टिव होगा, मतलब कि ज़्यादा इफेक्ट में रहेगा किसके कंपैरिजन में, जो कि इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है पी ऑर्बिटल में। सीधी सी बात है ये। सिमिलरली यदि मैं बोलता हूँ कि जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है पी ऑर्बिटल में शील्ड करेगा किसको, outer electron from the nucleus more than जो है इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है डी ऑर्बिटल में। सीधी सी बात है, ये आपको समझ भी आएगा। तो अब यहाँ पे काश देखो एक और बार फिर से बता देता हूँ, कईयों को अभी भी समझ नहीं आया होगा। देखो एस ऑर्बिटल जो रहेगी, आप जानते हो स्फेरिकल होती शेप में, तो वो क्या करेगी, जो आउटर इलेक्ट्रॉन रहेगा, मतलब कि एस ऑर्बिटल के बाहर का जो इलेक्ट्रॉन रहेगा उसको क्या करेगी, ज़्यादा क्या कर पाएगी, मोर इफेक्टली जो है सील्ड कर पाएगी, मतलब कि दूर रख पाएगी न्यूक्लियस से, किसके कंपेरिजन में, पी ऑर्बिटल के। वहीं पे मैं बात करता हूँ जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है कहाँ पे ना, पी ऑर्बिटल सील्ड करेगा किसको, आउटर इलेक्ट्रॉन जो कि आ रहा है फ्रॉम द न्यूक्लियस, न्यूक्लियस से कर रहा है आउटर इलेक्ट्रॉन मोर देन किसके इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है डी ऑर्बिटल से। तो अब आपके बात बिल्कुल भेजे में आ गई होगी मैं क्या क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे, कि देखो एक और बार इसको ड्रॉ कर देता हूँ। मेरे भाई मन में ऐसा लगता है बच्चों कि आपको समझ नहीं आई बात, इसलिए मैं उसको दो बार बताता हूँ, तीन बार बताता हूँ। देखो फिर से देख लो, ये आपकी क्या है, एक जो है आपका फिर से वही केस लेता हूँ मैं, ये आपका क्या है न्यूक्लियस के बीच में, ये पूरी क्या है आपकी ऑर्बिट है। अब इस ऑर्बिट में आप जानते हो कि वो कुछ ऑर्बिटल्स आएंगी, मान लो कि यहाँ पे एक ऑर्बिटल जो स्फेरिकल शेप में जो मैं बता रहा हूँ वो है एस वाली, और वहीं पे आपका कोई यहाँ पे है कौन सी आपकी पी वाली है ना, ये मान लो ये पी वाली है यहाँ कहीं पे, तो पी में जैसे मैं डबल डम्बल कर देता हूँ, तो अब यहाँ पे ये है इसका सीधा सीधा मीन कि जो स्फेयर वाला होगा, यहाँ पे कोई मान लो कि एक इलेक्ट्रॉन है, ये वाला, ये इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन को स्फेयर वाला ज़्यादा रोक पाएगा न्यूक्लियस से, किसके मुकाबले, पी वाले से। अब समझे, बिल्कुल समझ आ गया होगा। यही मैं पूरी इतनी देर से बोल रहा हूँ बच्चों मेरे प्यारे कि यहाँ पे जो हमारा एस रहेगा वो ज़्यादा इफेक्टली रोक पाएगा इस आउटर इलेक्ट्रॉन को कंपेरिजन किसके, पी के, और पी जो है ज़्यादा रोक पाएगा किसी भी आउटर इलेक्ट्रॉन को किसके कंपेरिजन में, डी के। इतना ही था इसमें था बच्चों, और इसी तरह से ये पूरा केस चलता जाता है even though all these orbital present in same shell. इसका ये मतलब है कि वो सेम सेल में होने के बावजूद भी, है ना, है तो वो एन की वैल्यू उनकी सेम, लेकिन उसके बावजूद भी वे क्या कर रही हैं, एक दूसरे को क्या कर रही वो एक मतलब जो इलेक्ट्रॉन है उनका वो रोक रही हैं, मतलब कि डी से ज़्यादा पी रोकेगा, पी से ज़्यादा एस रोकेगा। इतना सा मीन था इसका। अब इसको आगे पढ़ाऊंगा मैं, सबको समझ आएगा, किसी को कुछ नहीं रहेगा। फर्दर विथ इन अ सेल, मतलब कि अब क्या बोल रहे हैं, further within a shell due to spherical shape of s orbital the s orbital electron spend more time close to the nucleus. पूरे चीज़ों का निचोड़, जितनी भी जब से मैं बकवास कर रहा हूँ, इस बकवास मानो को जी मानो, जितना भी मैंने आपको समझाया उसका निचोड़ आपको मिलेगा यहाँ से। ये बात मोस्ट इम्पोर्टेंट है, अपने बिल्कुल बुक में नोट कर लेना बच्चों उसको। क्या कि जो आपका सेल की बात करते हैं, सिर्फ सेल के अंदर की कहानी चल रही है सारी, बिल्कुल आप कहीं भी और दिमाग मत भटका लेना, सिर्फ मैं सेल की बात कर रहा हूँ कि सेल के अंदर जो स्फेरिकल शेप का हमारा एस ऑर्बिटल है, जो आपका एस ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन जो होगा, आपका एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन होगा, वो स्पेंड करेगा सबसे ज़्यादा समय किसके संग, मतलब क्लोज किसके न्यूक्लियस के सबसे ज़्यादा करेगा वो। मतलब इसका यह है कि जो एस ऑर्बिटल में आपका जो इलेक्ट्रॉन होगा वो सबसे ज़्यादा करीब रहेगा किसके न्यूक्लियस के और सबसे ज़्यादा स्पेंड करेगा टाइम। इतना समझ आया? बहुत अच्छे से आया होगा। अब देखो क्या बोला इन्होंने, इन कंपेरिजन पी के, मतलब कि पी के कंपेरिजन में, मतलब कि पी ऑर्बिटल में कोई इलेक्ट्रॉन है तो उसके कंपेरिजन में एस में होने वाला इलेक्ट्रॉन ज़्यादा क्लोजली रहेगा न्यूक्लियस के, सीधा सीधा ही मीन था जो कि orbital electron which spend more time in the vicinity of nucleus in comparison to D. अब इन्होंने बोला है कि पी जो है वो ज़्यादा रहेगा किससे, डी से। एस रह रहा था किससे, पी से, पी रहेगा डी से ज़्यादा। इन अदर वर्ड, आप दूसरे शब्दों में देखो, एनसीईआरटी बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल करती है, लेकिन पढ़ने का तरीका होना चाहिए। अब दूसरे शब्दों में देखो कि फॉर अ गिवन सेल, अब एक कोई सेल दिया हमको जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, मतलब कि एन की वैल्यू, और जो जेड जो कि इफेक्टिव जो आपका बोला था मैंने अभी आपको, इफेक्टिव जो आपका होता था, एक इफेक्टिव चार्ज जो होता था न्यूक्लियस का, वो जो होगा कि द इफेक्टिव जो चार्ज है एक्सपीरियंस बाय द जो है आपका इलेक्ट्रॉन डिक्रीज करेगा with increase the azimuthal quantum number जो वैल्यू है एल। मतलब क्या है कि जैसे जैसे आप एल की वैल्यू को क्या करोगे, बढ़ाओगे, वैसे ही जो है आपका डिक्रीज करेगा क्या आपकी जो न्यूक्लियस से, मतलब कि जो अट्रैक्शन है और रिपल्सन है, मतलब जिसको आप अट्रैक्शन बोल रहे हो न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन का, वो क्या करेगा, डिक्रीज कर जाएगा जैसे जैसे आप एल की वैल्यू बढ़ाओगे। मतलब एस की वैल्यू में ज़्यादा उसके करीब, पी के वैल्यू में थोड़ा और उससे करीब, और डी के वैल्यू में थोड़ा और दूर। इसका ये मीन है। दैट इज, इसको उन्होंने लिखा भी है कि the S orbital electron will be more tightly bounded to nucleus than P orbital electron, which in turn will be better tightly bound than the D orbital electron. मतलब इसका ये है कि एस ऑर्बिटल वाला इलेक्ट्रॉन जो रहेगा पी की तुलना में अच्छा टाइटली बॉन्डेड रहेगा न्यूक्लियस से, और पी वाला जो ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन है डी की तुलना में ज़्यादा जो है टाइटली बॉन्डेड रहेगा न्यूक्लियस से। इसका ये मतलब है इस पूरी लाइन का जो कि आपको इटालिक वो करके लिखी है। तो जो energy होगी इलेक्ट्रॉन्स की in S orbital will be lower, क्या होगी, कम होगी। जो energy है इलेक्ट्रॉन्स की जो कि एस ऑर्बिटल में लोअर होगी, यह हम बोलें कि मोर नेगेटिव होगी than that of P orbital से। मतलब क्या है कि जो energy है इलेक्ट्रॉन ऑफ एस ऑर्बिटल की क्या होगी, कम होगी। बात को समझना इसको। अब पूरी बात बिल्कुल एकदम घूम के आ गई है। अब आपके मन में एक और डाउट आ रहा होगा यार कि जो <clears throat> न्यूक्लियस से पास में तो उसकी energy ज़्यादा होनी चाहिए। तो बच्चों मैंने शुरुआत में ही आपसे बोल दिया था कि जो जितना दूर रहेगा न्यूक्लियस से तो उसकी energy क्या होगी, बढ़ते जाती है, है ना। हम इनिशियल से जब फाइनल में पहुंचते हैं, मतलब कि जब हम क्या करते हैं इलेक्ट्रॉन से दूर न्यूक्लियस से दूर जाते जाते हैं तो वो क्या हो जाता है कि एक्साइटेड स्टेट में जाता है, उसकी energy बढ़ती जाती है। इसके कारण क्या है कि जो एस वाला जो न्यूक्लियस के ज़्यादा करीब है तो उसकी energy लोअर होगी। अब पी वाला थोड़ा और उसके जो है थोड़ा दूर है तो उसकी energy क्या होगी, उससे तो क्या होगी, आप देखो इसको पढ़ के बता देता हूँ मैं कि जो energy होगी इलेक्ट्रॉन की एस ऑर्बिटल की will be lower होगी या मोर नेगेटिव होगी than the P orbital electron which will have a less energy than that of a D orbital electron. अब यहाँ से पूरा आपको मामला समझ आ गया होगा कि एस वाले में कम, फिर उससे ज़्यादा पी में और पी से ज़्यादा डी में, जो मैंने शुरू में आपको बताया था, एंड सो ऑन। ये पूरी सीरीज जो है चलती जाती है। अब जी पे पहुँच जाओ, एफ पे पहुँच जाओ, जहाँ पहुँचना पहुँच जाओ, ऐसे करके बढ़ती जाती है। तो अब यहाँ से एक चीज़ तो सॉरी गाइस, तो एक चीज़ तो आपको मिली होगी कि एन की जो वैल्यू है, मतलब कि हमने क्या बोला, जो सेल्स की जो वैल्यूज हैं वो क्या होंगी, जैसे जैसे आप क्या कर रहे हो न्यूक्लियस से दूर जाते जा रहे हो वैसे वैसे energy तो बढ़ रही है, लेकिन जो अट्रैक्शन है किसके बीच में, न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में, वो घटता जा रहा है। तो यहाँ से देखो अब आगे क्या बोला है कि since the extent of shielding, मतलब कि बोल रहा है कि जो एक्सटेंड करोगे shielding from the nucleus is different for a electron in different orbital. मतलब इसका ये है कि जैसे जैसे शील्डिंग होती जाएगी न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन की, वैसे वैसे उसकी जो है energy वगैरह जो इलेक्ट्रॉन की रहेंगी वो बढ़ती जाएंगी, या फिर उसमें डिफरेंट आता जाएगा अलग अलग ऑर्बिटल में। तो it lead to the splitting of energy level, और इसी ने हमको बताया, ये जो आपको इधर मैं टेबल में बताऊंगा उसको बिल्कुल इन्होंने ही बताया, इस रूल ने ही बताया कि कैसे कैसे हम करके energy को बांट सकते हैं। तो it lead to the splitting of energy level within the same cell जो है आपका, और अ सेम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। इसी के कारण जो है किसी एक सेल में सेम energy रहती है, ये आपको मैंने अभी बताया भी था, है ना। और that is जो कि energy of electron in an orbital as mention earlier, जो कि हमने अभी किया भी था कि depend upon the value of N L N, जो कि आपकी एन और एल पे कर रही थी, जिसमें कि सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन था, तो उसकी तुलना में ये जो है एन पे डिपेंड नहीं करेगा मल्टी इलेक्ट्रॉन वाला। तो mathematically the dependence of energy of orbital, जो कि आपकी क्या बोल रहा है कि मैथमेटिकली मतलब कि गणित में यदि हम बोलें इसको कि जो डिपेंडेंस होगी energy की ऑफ ऑर्बिटल की ऑन एन पे एंड एल पे are quite complicated, but one simple rule is that, एक सिंपल रूल इन्होंने बोला है कि the lower the value of N plus L, मतलब क्या है कि यदि आप लोअर आएगी किसकी, एन प्लस एल की वैल्यू, आप एन को जोड़ो और एल को जोड़ो, यदि इनको जोड़ने के बाद लोअर आती है फोर एन ऑर्बिटल के लिए तो दो लोअर it is energy होगी। मतलब इसका यह है कि द लोअर द वैल्यू, यदि आप क्या करते हो एन प्लस एल की वैल्यू यदि कम आती है दूसरे की तुलना में तो उसकी क्या करेगी energy कम होगी। ये किसी ने यार रूल ड्राइव किया है, ये बिल्कुल आप ये मत समझना, फिर से दिमाग आपका यही तो बिल्कुल एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, आप हर चीज़ को डाउट में लेते हो, डाउट मत लिया करो उसको, आप उसको इसमें देखा करो कि यार ये चीज़ आई है तो यार उसको कुछ ना कुछ कारण होगा, सिर्फ कारण पे जाया करो, डाउट लेते हो दिमाग को वहीं ब्लॉक करते हो। यहाँ पे देखो एन प्लस जो एल की जो वैल्यू होगी, अब इसको फिर से बता रहा हूँ मैं, ध्यान से सुनना, एन प्लस एल जो है आपका, किसी न किसी ने जो है क्या कही है, इसको रूल को बनाया इसी ऑब्जर्वेशन को देख के, उसने ये कहा कि एन और प्लस एल को जब मैं जोड़ूंगा तो क्या होगा, इसको मैं एग्जांपल से बताऊंगा, बिल्कुल धीरज तो रख लो यार भाई थोड़ा। तो एन प्लस एल की जो वैल्यू है यदि क्या आती है, कम आती है फोर एन ऑर्बिटल के लिए, तो जो उसकी क्या होगी वहाँ पे लोअर इट इज इट जो है एनर्जी होगी वहाँ पे, इतना समझे। इफ टू, यहाँ पे इसको थोड़ा चेंज तो कर लूँ, इरेज से ही पढ़ाने लगा था। तो if two orbitals have the same value, यदि किसी दो जो ऑर्बिटल की जो सेम वैल्यू आती है, मतलब कि एन प्लस एल को जोड़ के, मतलब कि जो सेल का नंबर और अजीमुथल क्वांटम नंबर जो कि क्या होता था, एस के लिए जीरो, पी के लिए वन और डी के लिए थ्री, यदि उसकी वैल्यू को जोड़ जाड़ के आपका क्या होता है वो सेम आ जाती है किसी दो ऑर्बिटल की, तो वहाँ पे जो orbital with the lower value of N यदि आपकी ऐसी आ जाती है, समझना इस बात को, एग्जाम्पल से लेना पड़ेगा, यहाँ से आपको बिल्कुल नहीं आने वाला है, समझो इसको बात को। जैसे मैं बोलता हूँ ये मैंने लिखा है फर्स्ट एस और यहाँ पे मैंने कहीं लिखा है आपका, इधर नहीं दिखेगा आपको, थोड़ा मैं इधर लेता हूँ आपको, अरे यार ये क्या हो रहा है, इधर कहीं लेना पड़ेगा मुझको थोड़ा ब्लैंक पेज पे, तो ब्लैंक पे आपको मैं समझाता हूँ, समझना इस बात को बिल्कुल आज समझ लो, जीवन भर मजा जाएगा आपको। कभी भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जब करोगे तो कभी भी गलती होगी ही नहीं, एक बार देख लो बस। देखो जैसे मैं बोलता हूँ एक लिखा है यहाँ पे फर्स्ट एस ये वाला, और इसको मैं कॉमा लगा के लिख देता हूँ एक कोई सा मान लो टू पी, अच्छा लिख दिया बिल्कुल समझ आ गया बच्चों, इतना तो आना चाहिए यार समझ में। तो फर्स्ट एस लिखा है ये, ये फर्स्ट है मतलब कि वन और एस है और ये टू और पी है। अब यहाँ से देखो ये कौन सी ऑर्बिटल है, फर्स्ट एस वाली, ये टू पी वाली, तो यहाँ पे देखो एन की वैल्यू क्या गिवन है अपन को, एन इक्वल टू आपको गिवन है, क्या है आपका वैल्यू जो है गिवन है वो, ये आपको वन गिवन है। एस की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, एन की वैल्यू, एस की वैल्यू जो रहती है आपकी जीरो रहती है आपकी, है ना, एल की भी जो वैल्यू है, एस यहाँ पे एल का काम कर रहा है और एल यहाँ पे कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहाँ पे मैं ऐसे कर देता हूँ आपका क्या है आपका एल जो है आपका, है ना, तो ये जो है आपकी किसकी वैल्यू है, एल की वैल्यू है बच्चों। एन की वैल्यू वन हो गई और एल की वैल्यू जीरो हो गई, तो अब एन प्लस वन करोगे तो आपका क्या निकल के आएगा, वन निकल के आएगा। इतना आप समझ गए, एन प्लस एल करोगे तो वन ही निकल के आएगा, वन प्लस जीरो क्या होता है, वन होता है। अब यहाँ पे इसको करोगे तो टू के लिए क्या लिखोगे आप, एन की वैल्यू क्या लिखोगे, टू लिखोगे, बहुत बढ़िया। अब आपको प्लस करना है एल की वैल्यू, अब आपको पता है एल की वैल्यू पी के लिए आप वन है आपकी चार्ट में देखो, तो इसके के लिए, इसके लिए क्या आ रही है आपकी, इसके लिए आ रही है थ्री। अब समझे इसके लिए क्या आई थी वन, इसके लिए आई थी थ्री, तो आप इन दोनों में कंपेरिजन करो, थ्री बड़ा है या वन बड़ा है, ऑब्वियसली आपका थ्री बड़ा है। तो यहाँ पे टू पी जो होगा उसकी वैल्यू यदि बड़ी आ रही है एन प्लस एल की, तो यहाँ पे टू पी की जो एनर्जी होगी वो ज़्यादा होगी देन फर्स्ट एस से, क्योंकि फर्स्ट एस की तो बना रही थी। तो ये कारण है बच्चों, ये आपका जो रूल था वो एन प्लस एल का, वो यही बोलता है कि यदि आपकी एन प्लस एल की वैल्यू यदि दोनों में क्या हो रही है, किसी की ज़्यादा किसी की कम हो रही है, तो उसके अनुसार हम उसको बता सकेंगे किसकी वैल्यू क्या होगी, है ना, मतलब कि कौन किसके पास ज़्यादा एनर्जी होगी कम होगी। और यही केस जो मैंने अभी आपको बताया वो ही बैठता है जब किसी की क्या हो जाए, एन की और एल प्लस की वैल्यू सेम सेम आ जाए, तो आप क्या करना उस केस में, यदि दोनों की वैल्यू यदि सेम सेम आ रही है तो आप देखना कि उस केस में एन की वैल्यू क्या सेम है या फिर उसमें किसी की कम ज़्यादा है। यदि किसी की ज़्यादा होगी तो आप समझ जाना वहाँ पे एनर्जी ज़्यादा होगी, यदि किसी एनर्जी आपकी कम होगी तो वहाँ आप समझ जाना कम होगी, है ना। ये इन्होंने लिखा है कि यदि आपकी एन प्लस एल की जब वैल्यू निकालो और निकालने के बाद सेम आ जाए तो आप क्या बोलना वहाँ पे कि एन की वैल्यू क्या थी, एन की वैल्यू यदि आपको कम दी गई थी किसी ऑर्बिटल के लिए तो आप बोलना उसकी एनर्जी कम होगी, ज़्यादा दी गई थी दूसरे की तुलना में तो आप बोलना वहाँ पे ज़्यादा होगी। और यही चीज़ को करके हमने जो आपकी टेबल 2.5 है उसमें हमने ये सारी वैल्यू को लगा के पूरे रूल्स डिबेट किए हैं, पूरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाई है और पूरा बच्चों मेरा वादा है आपसे कि एन प्लस एल की वैल्यू से ही हमने क्या किया, पूरा अफबाउ प्रिंसिपल आपका बना है। बिल्कुल बताऊंगा मैं एन प्लस एल की वैल्यू से कैसे बना, आप लोग लेक्चर देखिए, आप तो बस मज़ा आ जाएगा आपको। यहाँ पे देखो कि टेबल जो आपकी 2.5 है आपकी लिस्टेड करती है एन प्लस एल को रूल को। फिगर 2.16 में आपको मैंने बताया था कुछ जो कि एनर्जी लेवल थे वो भी इसी को डिपेंड करते हैं, है ना। और मल्टी इलेक्ट्रॉन के लिए बात कर रहा हूँ मैं बच्चों, ये याद, याद रखना आप, ये जो रूल है आपका एन प्लस एल का सिर्फ मल्टी इलेक्ट्रॉन के लिए होल्ड करता है आपका। और इट में भी नोटेड, आपको ये नोट करना है कि जो डिफरेंट सबसेल होते हैं, मतलब जिसको आप ऑर्बिटल भी बोलते हो कभी कभी, जो सबसेल्स हैं आपके एक पर्टिकुलर सेल के हैव अ डिफरेंट एनर्जी होती है ना case of multi electron atom के कारण, है ना। और however in hydrogen atom these have जो है क्या हो जाती हैं, these have the same energy. और लास्ट इट में भी जो है मेंशन है that energy of the orbitals in the same subshell decrease with increase in the atomic number, जो कि जेड इफेक्टिव है। मतलब इसका ये है कि जो एनर्जीज रहेंगी ऑर्बिटल्स की एक सेम सबसेल में डिक्रीज कर जाएगी जब क्या करोगे आप इंक्रीज कर दोगे उसका एटॉमिक नंबर, है ना। बिल्कुल सीधी सी बात है यार, पहले आप इस टेबल को देखो फिर मज़ा आएगा आपको। हमने क्या किया है, इधर ऑर्बिटल लेते गए, वन एस लेते गए, यहाँ पे two S two P three P आपका थ्री एस थ्री पी, इस तरह से हम लेते गए। अब इसको लेने के बाद हमने क्या किया, इसकी हमने एन की वैल्यू निकाली, तो आप देख रहे हो वन होगी यहाँ पे, यहाँ पे टू, यहाँ पे आपकी भी टू, इधर इधर आपने हमने क्या कर ली, एन की वैल्यू लिख ली इस साइड, इस साइड हमने एल की वैल्यू लिख ली। कैसे भाई एस आपका जीरो होता है, एस आपका इधर भी जीरो, पी आपका वन होता है, इस तरह से हमने एल की वैल्यू निकाल ली। अब हमने क्या किया, जो value of N plus L को जब निकाली तो आपने देखो यहाँ पे वन आई, यहाँ पे टू आई, यहाँ पे थ्री आई, तो ये जो वन और टू और थ्री आ रहा है तो उसके ही तुलना में हमने क्या किया, इनको सबको एक सीरीज बाय जमाया। मतलब कि इसकी देखो फर्स्ट एस की फर्स्ट बनाया ना, और टू एस का कितना है टू आया, तो उसको हमने क्या किया, फर्स्ट एस को टू, मतलब कि जो फर्स्ट एस है उसको पहले रखा और टू एस को बाद में रखा। बातें समझना मेरी। और यहाँ पे इन्होंने बोला भी है कि जो टू पी है जहाँ पे एन की वैल्यू टू है, has a lower energy than. अब देखो यहाँ पे बात, दोनों को देखोगे, इन दोनों को देखो टू पी और ए, किसको थ्री एस को। अब आपको फिर से दिमाग में एक और कन्फ्यूजन आई होगी कि हमने जो है दोनों की एन प्लस एल की तो वैल्यू सेम थी, हमने जो है इन दोनों को फिर आगे पीछे कैसे लिख दिया। और वही मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई हमने यहाँ भी एक रूल भी देखा था कि यदि एन की वैल्यू कम होगी, अब एन की वैल्यू टू पी की कम है तो इसलिए हमने इसको पहले रख दिया, और एन की वैल्यू जो है इसकी थ्री एस की ज़्यादा है इसके लिए इसको हमने रख दिया। अभी इसकी सेम आई है इसके कारण सारी वैल्यू आपको समझ आ गई होगी मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ यहाँ पे। इसी तरह से हमने पूरे रूल्स वगैरह सब बनाए हमने। और अब देखो इन्होंने क्या बोला कि फॉर एग्जांपल जैसे energy है टू एस ऑर्बिटल की ऑफ हाइड्रोजन एटम की ग्रेटर है than of the two s orbital of a lithium. समझने इस बात को, energy जो टू एस ऑर्बिटल है एक हाइड्रोजन एटम में वो ग्रेटर कर रहा है देन देन दैट ऑफ किससे, टू एस ऑर्बिटल जो कि लिथियम में है, एंड दैट ऑफ लिथियम जो कि greater than of that of sodium and so on. मतलब कि उसके एटॉमिक जो नंबर होगा उस पर डिपेंड कर रहा है वो। तो यहाँ पे जो आपकी ई टू एस में जो कि हाइड्रोजन की ज़्यादा होगी, वहीं पे तुलना किसकी आपकी लिथियम की, वहीं पे आपकी इस जो ई टू एस की जो आपकी सोडियम की ज़्यादा होगी किससे आपकी पोटासियम से। ये सारी मैंने आपको समझा दिया है, उसके किसके कारण, ये एटॉमिक जो आपका नंबर था उसके कारण से है। इसको मैंने बोला ना यार भाई समझो भी तो बात को, डिक्रीज कर रही ना। अब देखो, अब इन दोनों में देखो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा है यार सोडियम का ज़्यादा है, आपको ऑब्वियसली का सोडियम का एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, इसके कारण इसमें कम होगी। हाइड्रोजन में क्या ज़्यादा है, नहीं है, इसमें कम है, इसके कारण इसकी सबसे ज़्यादा energy इसमें होगी। सीधा सा रूल है बिल्कुल। तो पूरी बातें बच्चों जो मैंने आपको बताई हैं सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूरी ए टू जेड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब हम देखेंगे filling of orbitals in atom.